तो एक यादव का लड़का चार ब्राह्मण को मारने की क्षमता रखता है। उनके पास फरसा और यादव के पास थपरा है और यादव का थपरा ही काफी ब्राह्मण का बहिष्कार यादव कर देगा, उस दिन इन लोगों की हैसियत नहीं है कि ये लोग कहीं जा करके कथा बात दिया दे।
जिस दिन होता है। आज सबसे
अगर ब्राह्मणों को तहजीब दिया है तो यादव दिया है।
Swami Anand Swaroop जी वो जो है यादवों को जाहिल बताने कि यादव जाहिल होता है। और इसी मुद्दे को लेके अभी जो है कुछ दिन पहले लखनऊ में Yadav mahapanchayat बुलाई थी और वहाँ जो है सीधे तौर पे ब्राह्मणों का बहिष्कार जो है यादव किया है कि हम अपने किसी भी कार्यक्रम में ब्राह्मण को नहीं बुलाएंगे। तो मेरे साथ हैं Fateh Bahadur Yadav जी और ये भारतीय संयुक्त मोर्चा के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं। तो क्या कुछ यादव को लेके इनका बयान है और क्या कुछ यादव पे बात करेंगे और उन ब्राह्मणों पे क्या बात करेंगे जो यादव को जाहिल कर रहे हैं। मेरे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
सबसे पहले मैं आपको धन्यवाद देता हूँ, प्रणाम करता हूँ। साथियों देखिए, इतिहास साक्षी है, गवाह है। ब्राह्मण हमेशा से जाहिल रहा है। आज भी जो स्वामी लिख रहे हैं, स्वामी लिख रहे हैं, अपने को संत मान रहे हैं और इतने बड़े बयान भी दे रहे हैं कि फरसा उठ जाएगा, शर्म आनी चाहिए उनको। अगर उस वेद को मानते हैं, चूँकि पहली चीज़ की वेद को ये लोग नहीं मानते हैं, जो जाहिल हैं अनुसूचित पिछड़ी में उनसे ये लोग मनवाते हैं। अगर ये वेद को मानते हैं तो एक संत की वो ऐसी भाषा नहीं हो सकती। और रहा सवाल यादव और ब्राह्मण की, तो खासिए में आ जाएंगे ये ब्राह्मण लोग। अभी यादव बहुत संभल के चल रहा है देवरिया मामले में। देवरिया मामले में हम जैसे लोग अभी वहाँ न्याय दिलाना चाह रहे हैं। अगर उनको न्याय नहीं मिला प्रेम भाई को तो हम लोग आंदोलन करेंगे। छब्बीस को मैंने छब्बीस नवंबर को कार्यक्रम रखा है, पिछड़ी अनुसूचित का सम्मेलन, उसमें मैं ये साबित कर दूंगा और डेट भी निर्धारित कर दूंगा। अगर छब्बीस नवंबर तक न्याय मिलता है प्रेम भाई को तो ठीक है, नहीं मिलता है तो मैं आपसे वादा कर रहा हूँ कि पूरे यादवों को इकट्ठा करके मैं ज़िले पर, देवरिया ज़िले पर धरना प्रदर्शन करूँगा। तुरंत मैं छब्बीस तारीख को डेट बताऊंगा कि कब धरना प्रदर्शन करूंगा। रहा सवाल जात की, ब्राह्मण की और यादव की, तो देखिए आडंबर और सबसे बड़ा जाहिल ब्राह्मण रहा है। ऐसे टीका लगा के, चोला पहन के, उसके अंदर उसके पीछे तमाम जितने अपराध के काम हैं ये ब्राह्मण करते हैं, जितने गलत काम हैं ये ब्राह्मण करते हैं। और वो आगे चल के क्या करा लेते हैं, तो हम बहुत बड़े भगवान हैं, तो बहुत बड़े ब्रह्मचारी हैं, तो बहुत बड़े संत हैं। तो आप देख लीजिए कि एक ब्राह्मण की और एक संत की उस तरह की वाणी नहीं निकलनी चाहिए। और इस धरती पे अगर देखिए, लोग कहते हैं ना कि अंग्रेजों ने गुलाम किया था देश को, नहीं, अंग्रेजों ने रहा होता तो आज ये ब्राह्मणवादी व्यवस्था नहीं रहती, वो ख़त्म करने जा रहे थे। बाबा साहब ने देखिए, बाबा साहब ने क्यों ये हिंदू धर्म को बिल्कुल नकारा धर्म बताया? मैं भी हिंदू धर्म को नकारा धर्म बता रहा हूँ, इसलिए कि जिस धर्म में आप मंदिर में नहीं जा सकते, जिस धर्म में आप पूजा नहीं कर सकते, जिस भगवान को आप मान रहे हैं उसके दरबार में नहीं जा सकते, तो फिर किस चीज़ का हिंदू धर्म और क्या हिंदुत्व का मतलब? सवाल देखिए, धर्मों का मतलब क्या होता है? धर्म का मतलब होता है समानता।
इनके धर्म में कोई समानता नहीं है। दूसरी चीज़ कि ये अगर कह रहे हैं कि यादव और ब्राह्मण, तो एक यादव का लड़का चार ब्राह्मण को मारने की क्षमता रखता है। खुद उनको समझ लेना चाहिए कि फरसा उठाने के बाद क्या होगा।
उनके पास फरसा है।
उनके पास फरसा और यादव के पास थपरा है, और यादव का थपरा ही काफ़ी होता है, फरसा से कई, कई गुना बड़ा होता है। जैसे मान लीजिए कि हम तो नहीं मानते हैं, जैसे कृष्ण को कहते हैं भगवान लोग कहते हैं, लेकिन मैं कृष्ण को महापुरुष कहता हूँ। यादवों के वो महापुरुष थे। वो एक बार चक, जब तक नहीं बोलते थे तो गाय चराने वाले थे, और सुदर्शन चक्र जब उठा लिए तो अपराधी हो गए। तो वही चीज़ देखिए, जब तक यादव अभी न्याय दिलाने में लगा है, यादव ब्राह्मणों से अभी उलझना नहीं चाह रहा है, उनका बहिष्कार करना चाह रहा है। और जिस दिन ब्राह्मण से ये उलझना शुरू कर देगा यादव, इन लोगों की औकात नहीं है, हैसियत नहीं है कि ये लोग रोड पे खड़ा हो जाएंगे।
वही वही बात मैं पूछ कहने जा रहा था। बाईस तारीख को लखनऊ में Yadav mahapanchayat थी। दलितों, पिछड़ों और जो है जितने लोग हैं ओबीसी के हैं, दलित पिछड़े हैं, माइनॉरिटी के लोग हैं, सबकी वहाँ जो है Yadav mahapanchayat रखी गई थी। उसमें सारे लोग आए थे। तो उसमें जो है कहा गया कि हम ब्राह्मण को अपने यहाँ नहीं बुलाएंगे और ब्राह्मण को किसी भी अपने कार्यक्रम में, शुभ कार्यक्रम हो या अशुभ कार्यक्रम हो, मांगलिक कोई भी कार्यक्रम हो, ब्राह्मण का हम बहिष्कार करते हैं, ब्राह्मण को नहीं बुलाएंगे, इसलिए कि ब्राह्मण हमारा ही खा के और हमारे ही दान के पैसे से जो है वो अपने बच्चों को पढ़ा रहा है, उसकी रोजी रोटी चल रही है और हम ही को फरसा दिखा रहा है।
ऐसा है कि देखिए, ब्राह्मण को सही बात है कि जितने जाहिल लोग हैं ब्राह्मण को पूछते हैं, मानते हैं, बुलाते हैं, लेकिन अब वो जाहिल लोग भी सही हो जाएंगे। ब्राह्मणों को यादवों ने तय कर लिया है लखनऊ के महापंचायत से, चाहे क्षेत्रों में तो, तो हम तरह तरह की मीटिंगें हर गांव-गांव करते हैं, उसमें सिर्फ हम एक ही सजेशन दे रहे हैं कि आप पढ़े लिखे हो, संस्कृत पढ़ सकते हो, बाँच सकते हो, अगर आप परंपरा को मान रहे हो, धर्म को मान रहे हो, तो आप स्वतः अपनी पूजा कराओ, स्वतः अपनी शादी कराओ। तो मैं मेरा कहना यह है, यादव ये भी एक मुठ बना चुका है कि अब अपने बिरादरी में एक ब्राह्मण पैदा किया जाएगा, एक आदमी को छोड़ा जाएगा।
ब्राह्मण किसको कहा जाता है?
पंडित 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 जो विद्वान होता है, तो विद्वान अपने ही में जो विद्वान है वही घूम करके शादी ब्याह कराएगा। और ये सही बात है कि ब्राह्मणों का बहिष्कार किया जाएगा। और जिस दिन हाँ, अभी शुरू किया है यादव ना, आप छः महीना बीतने दीजिए, छः महीने के बाद जिस दिन ब्राह्मण का बहिष्कार यादव कर देगा, उस दिन इन लोगों की हैसियत नहीं है कि ये लोग कहीं जा कर के कथा बाँच लें। आज सबसे ज़्यादा अगर ब्राह्मणों को तहजीब दिया है तो यादव दिया है, उसका परिणाम यादव के सामने आया है देवरिया कांड। तहजीब ही दिया है कि प्रेम भाई ने उनकी ज़मीन भी नहीं ले रहा था, ज़बरदस्ती उनको ज़मीन दी गई, इसके बाद उस उनके पर मुकदमा किया गया, लास्ट में उनको मार दिया गया। तो वहाँ क्रिया पे प्रतिक्रिया ये लोग कह रहे हैं कि एक मर्डर हुआ तो वहाँ क्यों पांच मर्डर हुआ? अरे वहाँ दस लोग रहते तो दस मर्डर होता, दस लोगों की हत्याएं होती। इसलिए कि क्रिया पे जब प्रतिक्रिया होती है तो कुछ ना कुछ होता है। तो आप ही पहले बताइए दोषी कौन? जैसे मान लीजिए मैं एग्जाम्पल आपको देता हूँ, हनुमान के पूंछ में अगर आग नहीं लगी होती तो लंका दहन नहीं हुआ होता। तो आखिर पहले बताइए हनुमान के पूंछ में आग किसने लगाई और क्यों लगाई? तो प्रेम प्रेम भाई को जमीन भी दिया गया, उन पर मुकदमा भी किया गया और घर बुला करके हत्या क्यों की गई?